Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी दही बल्ले। जी हाँ, इससे आसान तरीका आपको कोई नहीं बताएगा और इसे बनाना बहुत आसान है। तो चलिए फिर देर न करते हुए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं ये बढ़िया सी रेसिपी अपने घर पर आसानी से किस तरह से बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, इसके लिए चाहिए हमें दो दाल। एक तो मैं इस्तेमाल कर रही हूँ मूंग दाल का और दूसरा इस्तेमाल करेंगे उड़द की दाल का। देखिए, मैंने एक कटोरी ली है मूंग दाल, जिसे हम पीली दाल भी कहते हैं, और वन फोर्थ रेशो में मैंने ली है उड़द दाल। यानी कि अगर हम चार हिस्से पीली दाल के ले रहे हैं तो एक हिस्सा हम लेंगे उड़द दाल का। तो इसे मैंने अच्छी तरह से धोकर पानी में एक घंटा पहले भिगो कर रख दी थी। तो दाल हमारी बहुत अच्छी तरह से फूल चुकी है। बस इसे क्या करना है हमें, इसे हमें पीसना है। तो लेंगे मिक्सी जार और जल्दी से इसे पीस कर हम तैयार करते हैं। तो देखिए, मैंने दाल को पीस लिया है। तो आपने रेशो तो देख ही ली है ना, अगर चार हिस्से हमारे पीली दाल के हैं तो एक हिस्सा उड़द की दाल का। तो अब मैंने इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दिया है नमक, यानी कि वन फोर्थ टी स्पून के करीब मैंने इसमें नमक डाला है। और आधा चम्मच के करीब मैं डाल रही हूँ इसमें भुने हुए जीरे का, मतलब सा, साबुत जीरा, भुना हुआ साबुत जीरा। हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लिया था मैंने तवे के ऊपर। और आधा चम्मच ही मैंने डाल दिया इसमें कसूरी मेथी, इसे भी मैंने हल्का सा रोस्ट कर लिया था, ड्राई रोस्ट। अब डालेंगे इसमें हम चार बड़े चम्मच बेसन। जी हाँ, बेसन का इस्तेमाल करेंगे, बहुत ही टेस्टी हमारे ये भल्ले बनकर तैयार होंगे। तो बस इसमें और मैं अभी कुछ नहीं ऐड कर रही हूँ, बस फटाफट से इसे मिक्स करेंगे। और फ्रेंड्स, इसे हमें अच्छी तरह से बीट करना है, फ्लफ़ी करना है बहुत अच्छी तरह से, ताकि हमारे जो भल्ले हैं ना बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बने। तो फटाफट से हमें इसे बीट करना स्टार्ट करते हैं, यानी कि तीन से चार मिनट हमें इसे लगातार बीट करना है। तो फ्रेंड्स, अभी आपको ये दाल पीली दिखाई दे रही है ना, तो ये बिल्कुल वाइट हो जानी चाहिए, इतना हमें बीट करना है इसे। तो ये देखिए, तीन चार मिनट हो गए हैं इसे मुझे अच्छी तरह से फेंटते हुए, और देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया, वाइट कलर आ गया है ना। बस इस तरह का हमें बैटर चाहिए। ये देखिए अपने आप गिर रहा है ना, इस तरह से गिरना चाहिए बैटर। तो ये हमारी दाल का बैटर तैयार है कि नहीं, तो फटाफट से मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, इसे पानी में थोड़ा सा डालेंगे बैटर को और ये ऊपर तैर तैरने लग जाएगा। तो समझ लीजिए हमारा जो बैटर है भल्ले के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। तो मैंने ऑयल रख दिया है गर्म होने के लिए मीडियम फ्लेम पर। तो फटाफट से इसे करते हैं फ्राई। हाथों को पहले अच्छी तरह से गीला कर लेंगे और थोड़ा थोड़ा बैटर लेते हुए इस तरह से अंगूठे की हेल्प से इसे ऑयल में डालते जाएँगे। ये देखिए इस तरह से। और देखिए भल्ले आप छोटे बड़े जैसे मर्जी बना लीजिएगा, लेकिन जितना साइज़ मैं बना रही हूँ ना, इससे ही बहुत ही टेस्टी बनते हैं और बिल्कुल फूल कर तैयार होंगे। और जब हम पानी में से डालेंगे तो बहुत ही ज़बरदस्त, मतलब डबल से भी डबल हो जाएंगे। तो चलिए जितने इस कढ़ाई में आते हैं फटाफट से डालते जाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, एक बात और है, अगर हमारे भल्ले ऑयल में जाते ही ऊपर आ जाए ना, तो समझ लीजिए बैटर बिल्कुल परफेक्ट है। मतलब कढ़ाई में नीचे लगना नहीं चाहिए, बैटर चिपकना नहीं चाहिए। अगर चिपक रहा है तो समझ लीजिए आपने अच्छी तरह से बीट नहीं किया। तो इस तरह से आप दही बल्ले बनाइए, आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे फ्रेंड्स, इतने टेस्टी बनते हैं, मैं आपको क्या बताऊं। तो चलिए फटाफट से इसे कढ़ाई में डालते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं ना, तो प्लीज़ इन्हें लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह से easy easy simple simple videos मैं आपके लिए लेकर आती रहूँगी। तो लीजिए, एक बैच तो हमारा हो गया है तैयार। तो अच्छी तरह से इसे एक बार चला देते हैं। देखिए वैसे तो अपने आप ही पलटते पलट पलट रहे हैं, <laughs> बोला भी नहीं जा रहा, तो अपने आप ही पलटने लग जाते हैं जब ये फ्राई होना स्टार्ट होते हैं। तो इसे मैं ज़्यादा नहीं फ्राई करूँगी, कम से कम एक से दो मिनट अभी हमें इसे फ्राई करना है और इसे निकाल लेना है। जी हाँ, हाफ फ्राई करने के बाद हम इसे निकाल लेंगे, उसके बाद हम फिर दोबारा इसमें रिफ्राई करेंगे। ये देखिए अब दो मिनट हो गए हैं ना, इसे निकाल कर प्लेट के ऊपर रखते हैं। इस तरह करने से फ्रेंड्स हमारे जो भल्ले हैं ना, बहुत ही क्रंची से बनते हैं। बिल्कुल बाहर से तो क्रंची क्रंची आते हैं, मतलब कि बहुत कुरकुरे होते हैं और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट। और इसे थोड़ी देर रेस्ट पर रखेंगे, कम से कम एक से डेढ़ मिनट। उसके बाद हम दोबारा इसे ऑयल में डाल देंगे और टेम्परेचर हमारा मीडियम फ्लेम पर ही रहेगा, हाई फ्लेम पर नहीं हमें इसे फ्राई करने। तो चलिए एक डेढ़ मिनट के बाद हम इसे दोबारा ऑयल में डाल देते हैं। और अब इसे हमें कम से कम पाँच से छः मिनट इसे फ्राई करना है। और छः मिनट हो चुके हैं फ्रेंड्स इसे इसे फ्राई होते हुए। कलर देखिए कितना बढ़िया आ गया है, आप देख ही रहे हैं ना। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप ट्राई कीजिए, बस आप ट्राई करेंगे तो आपको पता लगेगा कि हमारे दही भल्ले कैसे बनते हैं। देखिए देखने से तो पता नहीं लगेगा, जब तक आप ट्राई नहीं करेंगे आपको कैसे पता लगेगा कि हमारी रेसिपी कैसी बनती है। तो चलिए निकाल लेते हैं इसे प्लेट के ऊपर और रेस्ट करने के लिए रखेंगे कम से कम पाँच मिनट बाद में हम इसे पानी में डालेंगे। तो चलिए निकाल लेते हैं सारे भल्लों को। तो लीजिए अब ठंडे हो गए भल्ले। अब मैं देखिए आपको दिखा रही हूँ कि पानी हमें लेना है एक बोल में, उसमें डालना है आधा चम्मच नमक और दो चुटकी हम डालेंगे इसमें हींग यानी कि एसोफोटिडा। अब इसे अच्छी तरह से करते हैं मिक्स। तो बस अब इसमें डाल देंगे हम हम भल्ले। जितने भल्ले हमें इस समय खाने हैं उतने ही भल्ले आप इसमें ऐड कीजिएगा, बाकी के बाद में ऐड कीजिएगा। तो चलिए मैं डाल देती हूँ।
तो फ्रेंड्स, अब इसे हमने डिप कर दिया है पानी में। अब इसे कम से कम 20 मिनट आप इसे इस तरह ही से ही रहने दीजिएगा, जब तक ये बिल्कुल अच्छी तरह से फूल कर तैयार ना हो जाए, बिल्कुल सॉफ्ट ना हो जाए। तो कवर कर देंगे इसे और मिलेंगे 20 मिनट के बाद। तो लीजिए 20 मिनट हो गए। आप देखिए, आप कलर देखिए, अब आपको दिखाई दे रहा है ना कितनी अच्छी तरह से ये फूल गए हैं। ये देखिए डबल हो गए हैं, डबल से भी ज़्यादा ही हो गए हैं। तो इसे इस तरह से हाथों से अच्छी तरह से स्क्वीज़ करेंगे, ज़्यादा प्रेशर से नहीं करेंगे, हल्के हाथ से। और देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कितने सॉफ्ट है। ये देखिए हल्का सा दबाने पर, ये देखिए, देख रहे हैं ना, बिल्कुल रुई की तरह सॉफ्ट है। तो चलिए फटाफट से इसे सजा देते हैं प्लेट के ऊपर। अब प्लेट के ऊपर आ गए भल्ले। अब क्या करेंगे, अब हम इसके ऊपर डालेंगे मीठी दही। तो मैंने दही को दो चम्मच शुगर डालकर अच्छी तरह से बीट कर लिया है और बहुत ही क्रीमी हमारी दही तैयार हो गई है। तो डालते हैं इसके ऊपर। तो दही तो आप जितनी भी ऐड करेंगे भल्लों में, देखिए दही तो मेन होती है, तो जितनी दही आप डालेंगे उतना ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। ये लीजिए, काफ़ी दही डाल दी है हमने इसके ऊपर। तो अब बारी आती है हमारी इमली की खट्टी मीठी चटनी की। तो चलिए वो भी डाल देते हैं। तो चटनी की रेसिपी, इमली की चटनी की रेसिपी, आमचूर की चटनी की रेसिपी, हरी धनिया पुदीने की चटनी की रेसिपी सभी मेरे चैनल पर अपलोड है, आप देख सकते हैं। तो चलिए अब डालते हैं इसके ऊपर भुने हुए जीरे का पाउडर। जी हाँ, यानी रोस्टेड क्यूमिन पाउडर, ये लीजिए। और थोड़ी सी डालेंगे हम इसके ऊपर लाल मिर्च का पाउडर, यानी रेड चिली पाउडर, ये लीजिए। तो अब बारी आती है इसके ऊपर तीखी चटनी डालने की, यानी कि हरी चटनी डालने की। तो डाल देते हैं इसके ऊपर। तो फ्रेंड्स, जब भी आपका दही भल्ले खाने का दिल करे ना, तो आप इस तरह से दही भल्ले बनाइएगा। देखिए दाल भिगो कर रख दीजिए, जब भी आप कोई काम कर रहे हैं तो दाल को पहले भिगो दीजिए और एक घंटे के बाद उसे अच्छी तरह से पीस लीजिए, ग्राइंड कर लीजिए। उसके बाद बनाइए पेस्ट। उसके बाद हम बना लें फटाफट से दही भल्ले। फिर समय नहीं लगता जब दाल भीगी हो और उसके बाद पीस ली गई हो। तो देखिए अब डालते हैं इसके ऊपर अनार के दाने थोड़े गार्निशिंग के लिए। तो कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी? फ्रेंड्स, आपको मैं थोड़ा टेस्ट करके भी दिखाती हूँ कि कितने सॉफ्ट, रुई की तरह सॉफ्ट हमारे ये दही भल्ले बनकर तैयार हुए हैं। ये देखिए, देखते जाइए कितने सॉफ्ट बने हैं। बाहर के दही भल्ले खाना भूल जाएंगे अगर आप इस तरह से घर पर बनाएंगे। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है, कोई ज़्यादा टफ नहीं है, कोई ज़्यादा ताम झाम नहीं है। दही सब घरों में होती है, नहीं तो जमा लीजिएगा, बहुत जल्दी से जम जाती है। दो घंटे में दही कैसे जमती है इसकी वीडियो भी मेरे चैनल पर अपलोड है, आप देख सकते हैं। तो चलिए ये तो खाने वाली हूँ, ये लीजिए।
फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारे दही भल्ले बने हैं, ट्राई कीजिए। मेरे मेरे कहने पर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे ज़रूर बताइए कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। फ्रेंड्स, गिव अवे अभी भी स्टार्ट है तो पार्टिसिपेट करना बिल्कुल मत भूलिए। आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ आपको मेरी वीडियो को लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करना है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब कर दीजिए फटाफट, और कमेंट लिखना मत भूलिएगा, क्योंकि कमेंट से तो मुझे पता लगेगा कि आपने मेरी वीडियो को लाइक किया है, शेयर किया है और सब्सक्राइब किया है। तो हर मंथ मैं रिज़ल्ट निकालती हूँ तो आपका नाम भी आ सकता है। तो फटाफट से उठिए, लाइक कीजिए ना फटाफट से, और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों फिर मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।